अगर आपके पास Redmi 10A या 12C या कोई और मॉडल है तो उसके अंदर आप home screen transition effect को किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हो मैं एक पेज से दूसरे पेज को चेंज कर रहा हूँ तो वो जिस तरीके से चेंज होता है। तो हम इसको स्टाइलिश में किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको अपने होम स्क्रीन पे खाली जगह पे टैप करके होल्ड करना है, सेटिंग के आइकन पे टैप कर लेना है। ट्रांजिशन इफेक्ट का ऑप्शन शो होगा, आप जैसे इस पर टैप करोगे तो आपको यहाँ कुछ अलग अलग तरीके से होंगे। तो यहाँ पर आप जैसे मैं जिस पे भी टैप करूँगा तो वहाँ पर अलग तरीके से चेंज होता है। आपको जो सा भी करना है आप उस पर क्या करोगे, क्लिक कर लोगे और यहाँ से डन कर दोगे। डन करने के बाद आप यहाँ से बैक भी करोगे तो भी हो जाएगा। आप यहाँ पे देखते हो मैं एक पेज से दूसरे पेज को चेंज कर रहा हूँ तो कुछ इस तरीके से हो रहा है। तो आप भी अपने फ़ोन में इस सेटिंग को कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।